आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं स्पाइस मनी से हम N S D L I D bank का कैसे एक्टिवेट करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो है से स्पाइस मनी का आईडी होना चाहिए। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरे पास स्पाइस मनी का आईडी है, इसको हमको ओपन कर लेना है। जिसके भी पास स्पाइस मनी का आईडी होगा वो सभी लोग जो है से N S D L payment bank का सी एस पी जो है से ले सकते हैं। कैसे लेना है, नीचे हम स्क्रॉल करेंगे, पूरा नीचे स्क्रॉल करेंगे हम। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आपको मोर ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे आइएगा, पूरा इसको आपको सर्विस पैक मिलेगा, उस पर आपको जो है से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करिएगा तो आपके पास सेकेंड ऑप्शन पर सर्विस पैक पे क्लिक करना है। तो दोस्त आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो है से एक्टिव है। दोस्त हम बता देना चाहता है दोस्त हम बता देना चाहते हैं कि हम भी जो है से N S D L payment bank का सी एस पी जो है से लिए हुए हैं, खाता इसमें खोलते हैं। बहुत ही अच्छा बैंक होता है। मात्र में जो है से एक सौ अट्ठारह रुपया में किसी का आप खाता खोल सकते हैं। N P C I link है कि पी एम किसान का पैसा आएगा, सरकारी कोई भी योजना का पैसा जो है से इस बैंक पर आ जाता है। अगर आप भी चाहते हैं कि खुद से जो है से N S D L payment bank का सी एस पी आप जो है से एक्टिव कर, करना चाहते हैं खाता खोलने के लिए, तो आपको यहाँ सात सौ उनचास रुपया जो है से आप, आपके अकाउंट से कटेंगे और आपको जो है से दो से तीन दिन में जो आपको डिस्ट्रीब्यूटर होंगे लोकल, वो आपको जो है से कॉल करके सारा चीज़ को सेटअप कर देंगे। तो छोटा सा जानकारी था और छोटा सा जानकारी के माध्यम से हम बता दिए हैं कि जिनके पास भी स्पाइस मनी का आईडी होगा वो कैसे जो है से N S D L payment bank का सी एस पी जो है से खोल सकते हैं। दोस्त आशा करता हूँ छोटा सा जानकारी आपको अच्छा लगा होगा, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसा ऐसा और वीडियो देखने के लिए। Thank you so much.